लास्ट कॉन्सेप्ट है हमारा, ध्यान से सुनिएगा। लास्ट तो ईच और Every के साथ अगर नाउन सिंगुलर होगा तो वर्ब भी सिंगुलर होगी, ठीक है। एग्जाम्पल से समझते आइए दोस्तों, एग्जाम्पल देखिए, Every boy and girl are very talented. क्या ये राइट है? Every boy and girl are very talented, क्या ये राइट है? नो दोस्तों, ये रॉन्ग है, ये राइट नहीं है। क्यों राइट नहीं है? मैंने आपको कंसेप्ट समझा दिया कि Every और ईच के साथ अगर सिंगुलर सब्जेक्ट हो, ठीक है, सिंगुलर नाउन हो, ठीक है, ईच और Every के साथ अगर सिंगुलर नाउन हो तो क्या होगा, वर्ब भी सिंगुलर होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आर नहीं होगा, यहाँ पर होगा इज, ठीक है। तो क्या होगा फिर correct sentence, every boy and girl, every boy and girl is very talented. Okay, तो ये हो गया राइट एग्जाम्पल। ओके, आया समझ में? समझ में ईच और Every के साथ अगर सिंगुलर नाउन होगा तो वर्ब भी सिंगुलर होगी। ओके, तो गाइस बस आज के लिए इतना ही। हमने सिक्स कॉन्सेप्ट क्लियर किए हैं कि कहाँ ईच यूज़ होगा, कहाँ Every यूज़ होगा। तो अब आप कंफ्यूज नहीं होगे कि आप कोई भी Error Detection आ जाए ईच और Every का, आप कंफ्यूज नहीं होगे, आप फटक से कर लोगे, तुरंत कर लोगे, आपको टाइम नहीं लगेगा सॉल्व करने में Error Detection के क्वेश्चन को, राइट। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको समझ में आया होगा कि ईच और Every कहाँ यूज़ होता है। फिर भी अगर डाउट हो दोस्तों तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, सोशल मीडिया की सारे लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हैं, आप जाकर चेकआउट करो। आप जाओ और मुझसे मैसेज करना कि मुझे ये समझ में नहीं आया, फिर मैं आपको समझाऊंगी दोस्तों, आपको तुरंत रिप्लाई करूंगी, फिर आपको समझाऊंगी मैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। और हाँ, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पर ऑल प्रेस कर दो ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट पार्ट आप मिस ना करो। So till then keep learning, keep exploring, keep calm. Bye bye and take care.